दोस्तों नमस्ते। सब कुछ शुरू करने से पहले आप सबको नवरात्रों की शुभकामनाएं। माँ आप लोगों को सबको आपकी जो इच्छाएं हैं वो मनोकामनाएं वो माँ आपकी पूरा करे, यही मैं आप लोगों के लिए विश करता हूँ। और माँ शक्ति की, माँ दुर्गा माँ शक्ति की आप लोग सब पूजा करें, आप सब माने उन माँ शक्ति की पूजा करें और उनसे विश करें जी कि आपकी आपके जीवन में और वर्ल्ड में थोड़ा पीस रहे, क्योंकि हर जगह पे अभी थोड़ा सा वॉर वगैरह चल रहा है, तो उसमें थोड़ा सा पीस रहे। आप लोग अपनी लाइफ में लाइफ में भी थोड़ा पीस रहे, उसकी माँ से कामना करिए, क्योंकि शक्ति के सामने आ, शक्ति ही सब कुछ है, तो शक्ति के सामने तो कोई नहीं आ पाता है। तो आप माँ की शक्ति सबसे परम शक्ति है, ये एक क्रिएशन ही, ये पूरा वर्ल्ड ही माना जाता है कि माता की शक्ति से ही, शक्ति से ही और शक्ति को ही माँ रिप्रेजेंट करती है। तो कोशिश करूँगा जी कि आप सब, विश करूँगा आप सबको जी कि दुर्गा पूजा की, जो बंगाली फ्रेंड्स हैं मेरे, आप सबको दुर्गा पूजा की स्पेशल क्या बोलते हैं विशेष, आप सबको अच्छे से दुर्गा पूजा मनाइए, अपना अच्छा सा एंजॉय करिए। अब दुर्गा पूजा आने ही वाली है, तो जिन जिन की दुर्गा पूजा है उन लोगों को और जिन जिन के नवरात्र हैं उन सबको मेरी तरफ से विशेष। इसके अलावा आज हम लोग जो वीडियो बना रहे हैं वो फिर से फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग के रिगार्डिंग बना रहे हैं। तो अक्टूबर के महीने में पंद्रह अक्टूबर तक का जिनका रीडिंग सेलेक्ट हुआ है, कुंडली सेलेक्ट हुई है, उन उनकी रीडिंग में कुछ दिनों में अपडेट करता रहूँगा। उनमें से एक वीडियो आज ये है, तो इसकी मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप लोगों को क्या, जिन जिन की सिलेक्शन होगी उन लोगों को व्हाट्सएप पे आपको डायरेक्ट लिंक भेज दूंगा वीडियो की, अगर आपकी सिलेक्शन हो जाती है तो कुछ दिनों का वेट करिए, अगर लिंक आ जाता है तो समझिएगा आपकी सिलेक्शन हो गई है। अगर आप लोग भी फ्री, बाकी लोग जो वीडियो पहली बार देख रहे हैं उन लोगों को रिक्वेस्ट ये है कि आप भी अगर अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं तो सिलेक्टेड, बार बार कह रहा हूँ, सिलेक्टेड कुंडलियों की फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग होती है। अगर आपकी भी करवानी है तो सिलेक्शन होती है तो आपके भी दो सवालों के जवाब, आपकी पसंद के दो सवालों के जवाब मैं देता हूँ, तो आप भी अपनी कुंडली सिलेक्ट करवा, अगर आपकी सिलेक्ट होती है तो अपने सवालों के जवाब ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दूंगा उस पर व्हाट्सएप प्रोवाइड कर दीजिए, अपने डिटेल्स प्रोवाइड कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और उसकी स्क्रीनशॉट वगैरह व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दीजिए और पर्सनल डिटेल्स प्रोवाइड कर दीजिए। मैं आपको मैसेज ड्रॉप करता ही हूँ, तो उस अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हुई तो आफ्टर थर्टीएथ अक्टूबर जो अभी नेक्स्ट राउंड है उसके बाद आपकी सिलेक्शन अगर होती है तो आपकी रीडिंग भी हो जाएगी। अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं आप सबको तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए और वीडियोस लाइक करिए, कमेंट करिए, ये मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। अब चलिए रीडिंग कर लेते हैं, लंबा नहीं खींचूंगा।
ये प्रीति जी की कुंडली है। प्रीति जी ने पूछा है जी कि उनको हेल्थ इश्यूज है। सॉरी आज थोड़ा सा व्यूइंग अच्छी नहीं है क्योंकि शायद कैमरा फोकस अच्छे से बन नहीं पा रहा है। तो इनके हेल्थ इश्यूज़ के रिगार्डिंग उन्होंने पूछा है। प्रीति जी आपकी कुंडली जो है, एक सेकंड थोड़ा सा सामने ले आते हैं इसको। हाँ जी, अब सही है, ठीक है। प्रीति जी आपकी कुंडली जो है लियो लगन की है, लियो राशि की आपकी कुंडली है, माफ़ कीजिएगा लियो लगन की कुंडली है और आपकी राशि जो है वो वर्गो है। प्रीति जी आपने हेल्थ के रिगार्डिंग पूछा है तो दो सवाल में कुछ आपका अभी जो प्रॉब्लम्स है उसके रिगार्डिंग बात करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो रिगार्डिंग शायद वो भी रिलेटेड है हेल्थ से, तो उसके रिगार्डिंग मैं बात कर लेता हूँ। प्रीति सबसे पहला पॉइंट वो है जी कि आप मांगलिक हैं, Mangal आपके सातवें घर में बैठा है जिसके कारण आप मांगलिक हो जाते हैं, कुंडली के साइड से आप मांगलिक हैं। गुरु के साथ Mangal बैठा है जो कि अच्छा है, लेकिन यहाँ पे देखा था शनि और Mangal का राशि परिवर्तन हुआ है केंद्र में जो कि अच्छा है, लेकिन इन सब का फल आपको नहीं मिल पा रहा है। उसका रीज़न है क्योंकि आपके साथ kaal sarp योग बन रहा है आपकी कुंडली में। अगर देखा जाए तो दूसरे घर में और अष्टम घर में राहु हैं और इसी के बीच में सारे प्लैनेट्स हैं, तो आपकी कुंडली में kaal sarp योग बन रहा है। अगर आपने मुझे जो टाइमिंग दी है अगर वो सब राइट है तो ये आपकी कुंडली में kaal sarp योग बनाता है। तो आपकी कुंडली में दो मेजर प्रॉब्लम्स है। अगर Mangal को देखा जाए तो सातवें घर में बैठ के आपके हेल्थ के घर को देख रहा है जो आठवीं दृष्टि से देख रहा है, और आपके लगन को देख रहा है आठवीं सातवीं सातवीं दृष्टि से। इस कारण हेल्थ में ज़्यादा अच्छा ये असर नहीं देगा क्योंकि Mangal यहाँ पे बैठा हुआ शनि के घर में कुछ अच्छा रिजल्ट खास प्रोवाइड नहीं करा। गुरु के कारण, गुरु के आपकी महादशा चल रही है, अगर आप देखिए ये तो गुरु की महादशा चल रही है। गुरु की महादशा में अंतरदशा भी Mangal की चल रही है, जिस कारणवश थोड़ी और दिक्कत बढ़ गई होगी। इसके बाद राहु की चलेगी जो भी खास अच्छी नहीं रहेगी। आपने मुझे गम के लिए रिलेटेड प्रॉब्लम बोला है, उसका सिंपल सॉर्टेड रीज़न अगर आप देखें तो क्यों है, तो यहाँ देखिएगा मून बैठा है सेकेंड हाउस में। सेकेंड हाउस को हम कम्युनिकेशन का हाउस बोलते हैं, ठीक है। कम्युनिकेशन कहाँ से होती है? मुंह से होती है। अगर मुंह से अगर हम देखा जाए, मतलब जवान अगर हम देखें, मतलब फेस में माउथ का जो पार्ट है उसे हम सेकंड हाउस से देखते हैं। तो अगर माउथ से लेके गले तक का पार्ट कुछ हद तक हम सेकंड थर्ड हाउस से देखते हैं, सॉरी सेकंड हाउस से देखते हैं। तो यहाँ मून बैठा है, अगर आप देखेंगे तो मून आपका ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड होके सेकंड हाउस में बैठा है। केतु और राहु की ये जो प्रेजेंस है इन दोनों साइनों में, सेकंड और एट्थ हाउस में, ये भी आपके हेल्थ को ख़राब कर रहा है, आपको फिजिकली फिट नहीं रख रहा है, आपको फिजिकली healthissues देने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि kaal sarp योग बना रहा है ताकि आपको जो भी बेनिफिट्स हैं, जो भी प्लैनेट्स के बेनिफिट्स हैं वो आपको फुल फ्लेज नहीं मिल पा रहे हैं। और Mangal की आपकी अलग से मांगलिक बनाता है, Mangal की दृष्टि के कारण यहाँ पे Mangal अपने फ्रेंडली एनिमी हाउस में बैठा हुआ है, इस कारण Mangal की भी दृष्टि पड़ी है, जिस कारण वह हेल्थ में इश्यूज आ रहे हैं। आपके माउथ को रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम हो रही है, केतु के खुद के प्रेजेंस के कारण भी माउथ में दिक्कत हो रही है। हालांकि यहाँ पे बैठे हुए प्लैनेट्स पैसे को रिलेटेड अच्छा बेनिफिट्स देने के चांसेस बनाते हैं, लेकिन kaal sarp योग और Mangal मांगलिक होने के कारण आपको ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। आपका सिंपल सॉर्टेड ऑप्शन यही रहेगा जी कि अगर आप शिव की आराधना करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। डेली बेसिस पे भोलेनाथ की भोलेनाथ की आराधना करिए और महामृत्युंजय का जाप करिए। कोई भी वाइट चीज़ें मंदिर के बाहर डोनेट करने की कोशिश करिए। अगर भोलेनाथ का कोई मंदिर है या कोई भी मंदिर है वहाँ पर डोनेट करने की कोशिश करिए। गुरु की महादशा चल रही है तो आप किसी भी मंदिर में डोनेट करेंगी तो आपके लिए लाभकारक होगा। इसके अलावा सूर्य नमस्कार करिए, आत्मा का कारक है। सूर्य अच्छे घर में बैठा हुआ है, लेकिन वही मैं बोलूँगा अगर kaal sarp dosh के कारण सारे बेनिफिट्स नहीं मिल पा रहे हैं तो सूर्य को पवल पावरफुल करना पड़ेगा आपको। आपको कम, आपको सूर्य नमस्कार करना पड़ेगा ताकि आपके आत्मा के कारण आपको थोड़ा सा शांति मिले, अपने सोल को थोड़ा सा पीस ऑफ माइंड मिले, सूर्य उसमें मदद करेंगे। चंद्रमा के लिए और केतु के लिए मैं ये बोलूँगा, केतु के लिए और राहु के लिए बोलूँगा डॉग फिट करना पड़ेगा आपको। अगर डॉग फिट करती हैं तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। अगर आप डॉग फिट अच्छा करेंगी, रोज़ बेस, डेली बेसिस पे करेंगी, काले और ब्राउन कुत्ते को खाना प्रोवाइड करेंगी तो कुछ हद तक की ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी ख़त्म हो जाएगी। Mangal के लिए सीधा बोलूँगा कि healthissues में Mangal भी प्रॉब्लम दे रहा है, जैसे आठवीं दृष्टि Mangal की है, राहु की सातवीं दृष्टि और केतु स्वयं लगन सेकंड हाउस में बैठने के कारण। तो Mangal के लिए बोलूँगा जो कि मांगलिक हैं आप तो हनुमान चालीसा का पाठ करिए, शिव की आराधना करिए जैसे मैंने बोला, क्योंकि शिव चंद्रमा को भी रिप्रेजेंट करता है। अगर कोई भी मंदिर है जो चंद्र रिलेटेड मंदिर हो या शिव की कोई भी प्रबल मंदिर है, वहाँ पे जाके अपनी कामनाएं का उदाहरण करिए, क्योंकि शिव ही यहाँ पे सारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। भोलेनाथ की पूजा करनी पड़ेगी आपको। और अगर राहु और केतु के लिए देखें तो मांगलिक होने के कारण मैं मांगलिक का रह गया, डॉग फिट तो मैंने बोल दिया राहु के लिए। अगर Mangal का देखें तो हनुमान चालीसे का पाठ कर सकते हैं आप, जितना हो सके उतना पाठ करिएगा, क्योंकि मांगलिक है तो healthissues में Mangal भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम दे रहा है। इसके साथ में आप ये भी कर सकती हैं कि शनिवार को जाके और मंगलवार को, शनि भी अच्छे घर में नहीं बैठा, Mangal के घर पर बैठा, चाहे राशि परिवर्तन हुए हैं, घर परिवर्तन हुए हैं, लेकिन ये दोनों फ्रेंडली प्लेनेट नहीं है और kaal sarp dosh भी प्रॉब्लम दे रहा है। तो शनिवार और मंगलवार को प्लीज़ हनुमान चालीसा का पाठ करिए और कोई भी शनिवार को सरसों का तेल डोनेट करिए और हो सके तो ब्लड डोनेट करने की कोशिश करिए। अगर ब्लड डोनेट नहीं कर पा रही हैं तो मंगलवार को भी कोई भी लाल चीज़ का डोनेट करिए, चाहे लड्डू हो या कोई भी प्रोवाइड चीज़ें हों जो लाल चलर कलर की हो, दाल हो, बूंदी हो, कुछ भी हो, उसी चीज़ को डोनेट करने की कोशिश करिए और कुत्तों को खाना खिलाना शुरू कर दीजिए। साइमल्टेनियसली एक और चीज़ बोलूँगा, वाइट चीज़ का डोनेट करें। अगर डॉग को फीड करिए तो दूध अगर आप पिला सकते हैं तो पिलाइए, या कोई भी वाइट चीज़ का डोनेशन करते रहिए, उससे भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि मून भी यहाँ पे एक्सपेंसेस का लॉर्ड होके, हेल्थ का, मोक्ष का कारक होके छठे घर में बैठा है और मून यहाँ पे अच्छा नहीं फल देता है। छठे घर में वैसे ही डिजीज़ का हाउस है, सिक्स हाउस वर्गो डिजीज़ का हाउस होता है और सेकेंड हाउस आपका है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम दे रहा है। मरकरी के घर में बैठा हुआ ये भी प्रॉब्लम दे रहा है, तो मून का भी आपको उपाय करना पड़ेगा। उसके लिए मैंने शिव की आराधना तो बोली है, साइमल्टेनियसली कुछ भी वाइट चीज़ों का दान करिए, कोई भी गॉडेस की पूजा करिए, शक्ति की पूजा करिए। जैसे अभी नवरात्रे चल रहे हैं तो अगर आप किसी भी माता की पूजा करेंगे, शुक्र आपका सॉलिड है, अच्छा है, और अगर बुध की भी मरकरी सॉरी मून भी यहाँ पे अच्छा हो जाएगा अगर किसी शक्ति की पूजा करती हैं तो। अगर अगर मैं आपको ओवरऑल एक चीज़ बोलूँ प्रीति जी, अगर आप नॉनवेज का, हालांकि मैं ये यूजुअली बोलता नहीं हूँ, लेकिन अगर आप नॉनवेज कंज्यूम करती हैं तो उसकी कंजम्पशन कम कर दीजिए, क्योंकि आपकी राशि में आपकी जो सिचुएशन उसमें मुझे लगता नहीं है अगर आप नॉनवेज ज़्यादा कंज्यूम करेंगी तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लाइफ लाइफ की सर्वाइवल के लिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी देता है, क्योंकि राहु और केतु कहीं ना कहीं हमारे मुंह के और स्वाद को लेके भी डोनेट डिनोट करता है, और यहाँ पे सेकंड हाउस भी मुंह के स्वाद को डिनोट करता है। तो यहाँ पे केतु अपने आपके मुंह के स्वाद से आपको वंचित कर रहा है। तो इसे ही बोलूँगा जी कि अगर आप नॉनवेज खुद से छोड़ दें तो आप हो सकता है अगर खा रही हैं तो छोड़ दें, वेज पे कॉन्सेंट्रेट करें और दूध और वेजिटेबल्स पे ज़्यादा साधारण खाना खाने पे कॉन्सेंट्रेट करें तो आपके लिए यहाँ अच्छा सहूलियत मिलेगी। अच्छा तो क्या है, कुंडली परमानेंट है ये, तो सहूलियत मिलेगी। I hope आपको जो मैंने कहा है वो पसंद आए और आपको आप उसको फॉलो करें तो आपको शायद कुछ हद तक की बेनिफिट मिले। Thank you Preeti ji.